नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गौरी की रसोई में तो फ्रेंट्स हैर दिन के तरह आज भी मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही तेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ तो आज मैं आप सभी के साथ तड़का पैन ओमलेट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ तो आप देख सकते हैं कितना तेस्टी बन रहा है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो तड़का पैन ओमलेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ इंग्रेडेंट्स लिए हैं फ्रेंट्स मैं आपको बता देती हूँ तो मैंने यहाँ पर तो मीडियम साइज के प्याज को बारे कट कर दिया है दो से तीन हरी मिर्च कट कर ली है थोड़ा सा काला नमक ले लिया है थोड़ी सी धनिया पत्ती कट कर ली है और अंडे ले लिये हैं अब हम फ्लेम ओन करेंगे तो हमने फ्लेम ओन कर लिया है और एक तड़का पैन ले लिया है फ्रेंट्स हाफ टेबल स्पून ओल एड़ करेंगे तेल गरम हो चुका है अब हम अंडे को एड़ करेंगे इस तरीके से थोड़ा सा बारी कटावा प्याज एड़ कर देंगे थोड़ी सी हरी मिज्द एड़ कर देंगे फ्रेंगे खड़ी सी धनिया पत्ती एड़ कर देंगे थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे फ्रेंड्स इसे अच्छे से दोनों साइड से से एक लेंगे फ्रेंड्स फ्लेम हमें low to medium ही रखना है फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं ओमलेट बिल्कुल रेड़ी है तो अब हम इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स सेम प्रोसेस में सारे ओमलेट तयार कर लेंगे फ्रेंड्स थोड़ा सा प्याज एड़ कर देंगे हरे मेट्च और थोड़ी सी धनियोबती एड़ कर देंगे फ्रेंट्स थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे तो देखे फ्रेंट्स हमारे सारे तड़का पैन ओमलेट बिल्कुल रेड़ी है तो आप भी इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राय करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि यह कैसी बनी है आप देखी सकते हैं कितना टेस्टी बना है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दे बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई